Hello friends, I Mustafa, welcome to my YouTube channel. Friends, अगर आपके पास Standard Chartered Bank का Credit Card है और आप अपने Credit Card को अब यूज़ नहीं कर पा रहे हो, किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन आप अपने Credit Card से नहीं कर पा रहे हो, तो हो सकता है आपका Credit Card इनएक्टिव मोड पे हो या आपका Credit Card ऑफ हो। तो आज हम सीखेंगे इस वीडियो में कि कैसे आप अपने Credit Card को एक्टिव मोड पे कर सकते हो। बहुत से कस्टमर को जब नया Credit Card आया Standard Chartered Bank का, तो वो अपने Credit Card को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन वो नहीं कर पा रहे हैं। तो आज हम सीखेंगे इस वीडियो में कि क्या दिक्कत है, कैसे आप अपने Credit Card को ऑन कर सकते हो खुद से बिना बैंक गए हुए। कार्ड को एक्टिवेट हम Mobile App के जरिए करेंगे, तो आपका Mobile App एक्टिवेट होना चाहिए। अगर आपने एक्टिवेट नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं कैसे आप Mobile App में फर्स्ट टाइम रजिस्टर कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये है Standard Chartered Bank का Mobile App. इस ऐप को करेंगे हम ओपन। यहाँ से कर लेते हैं इसको ओपन। ओपन करने के बाद आपको इंटरफेस कुछ इस तरह से दिखेगा। आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना। अगर आपने इसमें अब तक लॉगिन रजिस्टर नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं कैसे आपको फर्स्ट टाइम इस ऐप में रजिस्टर करना होता है। मैंने ऑलरेडी रजिस्टर किया हुआ था, चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ जल्दी से। लॉगिन पे क्लिक करके मैं फिंगरप्रिंट से लॉगिन कर लेता हूँ। मैंने फिंगरप्रिंट सेट किया हुआ है। और लॉगिन होने के बाद आप इसके होम पेज पर आ जाओगे। होम पेज आपको इस तरह से दिखेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख रही है थ्री लाइन्स आपको कोने में, ये वाली, आपको इस पर करना है क्लिक। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखेगा एक नीचे ऑप्शन हेल्प एंड सर्विसेज का, ये वाला ऑप्शन। तो आपको हेल्प एंड सर्विसेज पे क्लिक करना है। यहाँ से, यहाँ से हम करेंगे इस पर क्लिक। इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज इस तरह से दिखेगा, ये आप देख सकते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको लाइट दिख रहा है, मैंने कैमरे से रिकॉर्ड किया है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं हो पाया, ठीक है। साइड में मैंने स्क्रीनशॉट फिर भी लगा दिया है, आपको इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा मैनेज कार्ड यूसेज, ये आप देख सकते हैं मैनेज कार्ड यूसेज, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको इस तरह से दिखेगा आपका Credit Card यहाँ शो हो जाएगा। आपको अपने Credit Card पे यहाँ से क्लिक कर देना है। ये रहा मेरे Credit Card, मैं इस पर करूँगा क्लिक। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पे आ जाओगे और आप देख सकते हो आपका जो Credit Card का स्टेटस है इनएक्टिव दिखा रहा है। इसी वजह से हम अपने Credit Card को यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको क्या करना है, इस बटन पे क्लिक करके इसको एक्टिव कर लेना है, ऑन कर लेना है। यहाँ से करेंगे क्लिक और आपको इस तरह से कंफर्मेशन मांगेगा कि आप सारे ट्रांजेक्शन आप यूज़ कर सकते हो विद इन द लिमिट. तो आपको कंफर्म के बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से, यहाँ से कर देंगे हम कंफर्म और आप देख सकते हैं आपका जो कार्ड का स्टेटस इस तरह से दिखा देगा। अब आप हर तरह का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, डोमेस्टिक, इंटरनेशनल, टोकनाइज ट्रांजेक्शन, ठीक है। और आपको बैंक से कंफर्मेशन मैसेज भी आ जाएगा कुछ इस तरह से कि आपका कार्ड रीएक्टिवेट कर दिया गया और अपने Credit Card को आप यूज़ कर सकते हो। इस फीचर का आप तब भी यूज़ कर सकते हो बाय द वे कभी आपका कार्ड खो जाता है तो जितनी देर में आप कस्टमर केयर को कॉल मिलाओगे उतनी देर में अपने कार्ड को यहाँ से आप ऑफ कर दोगे तो किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन आपके Credit Card से नहीं होगा। फ्रॉड वगैरह के जो हो जाते हैं आप इसको ऑफ कर दोगे तो नहीं होगा। अगर आपको ऑफ करना हो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपसे दोबारा कंफर्मेशन मांगेगा, आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके कार्ड से किसी भी तरह का ट्रांजेक्शन नहीं होगा। बैंक से भी कंफर्मेशन आपको मैसेज आ जाएगा कि आपका Temporary Block कर दिया गया, ये आप देख सकते हो कार्ड स्टेटस आपको इस तरह से दिखाई देगा। तो चलिए मैं इसको ऑन रहने देता हूँ, ठीक है, मैं इसको ऑन कर देता हूँ। फ्रेंड्स, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आपको हमेशा अपने Credit card को ऑफ़ करके रखना चाहिए, क्योंकि आजकल काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड्स हो गए हैं Credit card के ऊपर। अगर आप अपने Credit card को इस तरह से ऑफ़ करके रखते हो, किसी भी बैंक का Credit card हो, तो आप फ्रॉड से बच जाएंगे। आपको किसी भी तरह का फ्रॉड का सामना नहीं करना पड़ेगा। जब भी आपको यूज़ करना हो अपने Credit card को, आप ऑन कर लीजिए, यूज़ कर लीजिए। अगर आपका यूज़ नहीं है तो इसको आपको ऑफ़ करके रख देना है।
तो फ्रेंड, इस तरह से आप अपने Credit card को ऑन या ऑफ कर सकते हो अपने यूसेज के अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके जो बताइएगा। इसे आप अपने WhatsApp में ग्रुप में शेयर कीजिए, हो सकता है किसी के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। इसके रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या डाउट्स है तो मुझे आप comment बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। Thank you so much friend for watching this video.